पूर्व विधायक जीतू जिराती ने कहा कि पूरे देश में मोदी लहर है और मोदी लहर के कारण ही इंदौर में भी प्रचंड बहुमत से भाजपा को जीत मिल रही है। भाजपा के पूर्व विधायक जीतू जिराती नेहरू स्टेडियम में मतगणना के दौरान Dophar News से चर्चा कर रहे थे।
इस वक्त चर्चा के लिए मौजूद है पूर्व विधायक जीतू जिराती जी। जीतू जिराती जी, क्या कहना चाहेंगे ये जो अप्रत्याशित घटनाक्रम हुआ है?
देखिए, कमाल कर दिया देश की जनता ने, देश के मतदाताओं ने कमाल कर दिया। मन की गहराई से राष्ट्र के सारे मतदाताओं के प्रति धन्यवाद प्रेषित करता हूँ। जिस तरह से भरोसा जताया है, जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी पर विश्वास किया है, जिस तरह से एनडीए के ऊपर जो मध्य प्रदेश, जो देश की जनता ने एनडीए को स्वीकारा है, निश्चित रूप से वो तारीफ़ काबिल है। एक ज़बरदस्त नेतृत्व नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में हुआ है इस देश के अंदर। मध्य प्रदेश की अगर हम लोग बात करें तो कमाल ही हो रहा है। यहाँ तो अभी मुझे लगता है कि ग्यारह, साढ़े ग्यारह बजे का समय है, लेकिन आधी से ज़्यादा सीटों पर लाख लाख, सवा सवा लाख और डेढ़ लाख वोटों की बढ़त भारतीय जनता पार्टी बनाए हुए हैं। ये निश्चित रूप से ये एक राष्ट्रवादी सरकार बनने जा रही है। ये राष्ट्र के प्रति राष्ट्र के मतदाताओं ने राष्ट्र को समर्पित करते हुए राष्ट्र के नेता नरेंद्र मोदी को स्वीकार किया है।
अच्छा, पिछले दिनों विधानसभा चुनाव जो हुए थे उसमें कहीं ना कहीं जैसे विधानसभा का आपके राव की बात की जाए तो भाजपा प्रत्याशी को काफ़ी कम वोट मिले थे और लेकिन इस बार वहाँ से काफ़ी बढ़ा थे, तो क्या भाजपा प्रत्याशी के प्रति कहीं ना कहीं कोई नाराजगी थी क्या?
देखिए, ऐसा बिल्कुल नहीं है। ये अलग अलग मिजाज के चुनाव होते हैं। विधानसभा का चुनाव अगर देखेंगे तो वो अलग मिजाज का होगा, कॉरपोरेशन का अगर देखेंगे तो वो अलग का होगा, उससे नीचे के स्तर पर अगर पंच सरपंच पे जाएंगे तो वो अलग मिजाज का होगा। लेकिन ये राष्ट्र का चुनाव था, ये देश का चुनाव था और जिस तरीके से विधानसभा का चुनाव कांग्रेस के नेता लड़ते हैं, वो अपने लिए खुद के लड़ते लिए लड़ते हैं, पूरी जान लगा करके लड़ते हैं, अनाप शनाप पैसा खर्च करते हैं, अनाप शनाप एफर्ट्स लगाते हैं। लेकिन बेचारे पंकज संघवी के लिए, जिनके भरोसे पंकज संघवी चुनाव लड़े थे, उन्होंने सबने मिलकर के उनकी लुटिया डुबोई। और ये बेसिक अंतर है कि चाहे विधानसभा का चुनाव हो, चाहे पंच सरपंच का चुनाव हो, चाहे लोकसभा का चुनाव हो, ये भारतीय जनता पार्टी का अगर कोई लड़ता है तो वो कार्यकर्ता लड़ता है, वो मतदाता लड़ता है। तो बेसिक रूप से भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं की जीत हुई है, दो दो तीन तीन मंत्रियों की हार हुई है, प्रदेश के मुख्यमंत्री की हार हुई है, कांग्रेस पार्टी की हार हुई है। और मुझे ऐसा लगता है कि चार महीने पहले जो मध्य प्रदेश की जनता से कहीं ना कहीं चूक हुई थी, उस चूक को आज मध्य प्रदेश की जनता ने ये साबित करके बता दिया, देश की जनता ने साबित करके बता दिया है कि निश्चित रूप से इन लोगों के हाथ में सरकारें दे नहीं सकते, इन लोगों के हाथ में अगर सत्ता होगी तो सर्वनाश होगा।
अच्छा, एक जो सर्वाधिक चर्चा का विषय चल रहा था कि अगर केंद्र में मोदी की सरकार बनती है तो प्रदेश के अंदर कांग्रेस सरकार ज़्यादा दिन की मेहमान नहीं है। यहाँ तक कि भाजपा के कद्दावर नेता कैलाश जी ने भी बार बार कहा है कि सरकार बीस बाईस दिन की मेहमान है। आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, मैंने भी कहा था, मैंने ट्वीट किया था कि भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं को निराश होने की आवश्यकता नहीं है। ये लंगड़ी लूली सरकार है, बैसाखी पर चलने वाली सरकार है और निश्चित रूप से ये सरकार किसी भी दिन गिर सकती है। और ये मैं अभी भी कहता हूँ, ये ये भारतीय जनता पार्टी इसके लिए एफर्ट नहीं करेगी। हम अगर चाहते तो पहले भी कुछ कर सकते थे, ये जनता ही खुद इसको जिस तरह से ये रिज़ल्ट आया है, इस रिज़ल्ट के बाद कांग्रेस में घमासान मचा हुआ है, इसके पूर्व से ही घमासान मचा हुआ है, क्योंकि जिन वादों को लेकर के विधायकों ने वोट मांगे थे, जनता डंडा लेकर के खड़ी हुई है विधायकों के आगे कि तुमने कहा था कि दो लाख रुपए हम कर्जा माफ़ कर देंगे, दो लाख रुपए आपने माफ़ नहीं किए। आपने कहा था कि जो बेरोजगार नौजवान है उसको हम छः हज़ार रुपये महीने के पेंशन के रूप में काम करेंगे, वो आपने किया नहीं। ऐसे कई सारे वादे इन लोगों ने जो किए थे वो जनता के बीच में इन्होंने वचन पत्र में लिखे थे, वो किए नहीं। दूसरा, भारतीय जनता पार्टी की जो जो जन समर्थन की जितनी योजनाएँ चल रही थी माननीय शिवराज सिंह चौहान जी के सम, समय की, उन सारी योजनाओं को एक एक करके चार महीने के अंदर इन्होंने घृणा और द्वेषता के भाव में बंद कर दिया। तो कुल मिलाकर के जनता आक्रोशित है। आप क्या समझ रहे हैं, ये जो डेढ़ डेढ़ लाख के वोट अभी सुबह सुबह का रुझान है, रात को ग्यारह बारह बजे तक ये पहुँचने वाला रिजल्ट, और ये एक एक डेढ़ डेढ़ लाख की जो बढ़त हो करके चल रही है, ये सीधा सीधा तमाचा है कांग्रेस की सरकार पर, जिसने गलत वचन दिए थे, जिन्होंने अपने वचन की वादा खिलाफी की, उनके खिलाफ जनता ने जनाधार भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में दिया है।
अच्छा, पिछली बार नरेंद्र मोदी कुछ बड़े फैसले लेना चाह रहे थे, लेकिन वन थर्ड बहुमत का अभाव था। लेकिन इस बार तो ऐसा लग रहा है कि वन थर्ड बहुमत आता, यदि वन थर्ड बहुमत आ जाता है तो ये जो प्रमुख मुद्दे जैसे धारा 370 हटाने का और भी दूसरी चीज़ें, तो क्या ये कितने दिनों में ऐसा उम्मीद है कि जो प्रधानमंत्री मोदी जी ये डिसीजन तत्काल लेंगे?
निश्चित रूप से राष्ट्रहित की सरकार है और राष्ट्रहित में ही राष्ट्र के लोगों ने समर्थन दिया है। और मेरा ऐसा मानना है कि चाहे कैसा भी बहुमत आए, एनडीए की अगर सरकार बनती है, हमारे पास संपूर्ण बहुमत होता है, तो निश्चित रूप से वो वादे, वो जो वचन हमने जनता के बीच में किए थे, जिनको लेकर के जनता ने हमें वोट दिया है। देखिए कितनी बड़ी बात है, एक लफासी का काम कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष ने कहा कि हम बहत्तर हज़ार रुपये किसानों के माफ़ कर देंगे, और दूसरी तरफ हमने किसी भी तरह का ऐसा कोई वादा नहीं किया। इन पाँच सालों में ऐसे काम करके दिखाए जो देश नहीं दुनिया के सामने एक उदाहरण है। चाहे वो आठ करोड़ शौचालय की हम बात करें, चाहे सात करोड़ गरीब लोगों के घर में गैस पहुँचाने का काम करें, चाहे कौशलता के माध्यम से हम नौजवानों को काम दिलवाने की बात करें, चाहे मुद्रा योजना के माध्यम से इस देश के नौजवानों को काम की बात अगर हम लोग करें, तो इतनी सारी योजनाएं थी जो देश ने देखी है और एक तरफ इस तरह की लफासियाँ थी। देश अब भ्रमित होने वाला नहीं है और निश्चित रूप से जनाधार भारतीय जनता पार्टी के और एनडीए के पक्ष में है। देश हित में जितने भी बड़े फैसले और जितने कट्टर फैसले हो सकते हैं वो भारतीय जनता पार्टी की सरकार को करना चाहिए। Thank you.
तो ये थे जीतू जिराती जी जिन्होंने अपनी बात कही। आगे भी हमारी चर्चा का दौर जारी रहेगा। कैमरा पर्सन नितिन कनारे के साथ राजेश पिपलोदिया, Dophar News, इंदौर।